Hello friends, good morning to all of you. Welcome to IAIT smart learn. आज मैं आपको हिंदी व्याकरण में मुहावरे और लोकोक्तियाँ से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न बताने वाली हूँ, जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, श्री गणेश करना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? ए ऑप्शन है गणेश जी को प्रणाम करना, बी आदर देना, सी कार्य समाप्त करना, डी कार्य आरंभ करना। राइट ऑप्शन है डी कार्य आरंभ करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आस्तीन का सांप मुहावरे का सही अर्थ है। ए ऑप्शन है मित्र बनकर हानि पहुंचाने वाला, बी हाथ में सांप छुपा होना, सी हाथ और सांप की मित्रता, डी सांप काटना। राइट ऑप्शन है ए मित्र बनकर हानि पहुंचाने वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अक्ल पर पत्थर पड़ना मुहावरे का सही अर्थ है। ए ऑप्शन है दिमाग खराब होना, बी पागल होना, सी सर में पत्थर से चोट लगना, डी समझ का नष्ट होना। राइट ऑप्शन है बी पागल होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंखों में धूल झोंकना मुहावरे का सही अर्थ बताएं। ए ऑप्शन है धोखा देना, बी आंख में धूल पड़ना, सी धूल से आंखें बंद हो जाना, डी आंख में घाव होना। राइट ऑप्शन है ए धोखा देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अध जल गगरी छलकत जाए क्या है? ए ऑप्शन है पदबंध, बी लोकोक्ति, सी गजल, डी मुहावरा। राइट ऑप्शन है बी लोकोक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अक्ल बड़ी या भैंस लोकोक्ति का सही अर्थ है। ए ऑप्शन है अक्ल से बड़ी भैंस होती है, बी अक्ल से भैंस चलाना, सी भैंस को चारा देना, डी शारीरिक शक्ति से बड़ी अक्ल होती है। राइट ऑप्शन है डी शारीरिक शक्ति से बड़ी अक्ल होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भानुमति का पिटारा मुहावरे का क्या अर्थ है? ए ऑप्शन है भानुमति की अटैची, बी अनावश्यक वस्तुओं का भंडार, सी भानुमति की संपत्ति, डी भानुमति का गुल्लक। राइट ऑप्शन है बी अनावश्यक वस्तुओं का भंडार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोपी बदलना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? ए ऑप्शन है दल बदलना, बी घर बदलना, सी विदेश जाना, डी टोपी रंगवाना। राइट ऑप्शन है ए दल बदलना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध के दांत न टूटना मुहावरे का क्या अर्थ है? ए ऑप्शन है अनुभवहीन, बी दांत न टूटना, सी दांत जमना, डी दांत टूटना। राइट ऑप्शन है ए अनुभवहीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कान देना मुहावरे के चार अर्थ दिए गए हैं, इनमें जो अर्थ सबसे अधिक सही हो लिखे। ए ऑप्शन है ध्यान देना, बी कान साफ करना, सी किसी की शिकायत करना, डी कान काट लेना। राइट ऑप्शन है ए ध्यान देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौवे की तरह चिल्लाना मुहावरे का सही अर्थ बताएं। ए ऑप्शन है बिना बात के शोर मचाना, बी कौवे के झुंड में रहना, सी गुस्सा होना, डी मारा मारा फिरना। राइट ऑप्शन है ए बिना बात के शोर मचाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुलिया टाइट होना मुहावरे का सही अर्थ बताएं। ए ऑप्शन है कड़ा व्यवहार करना, बी चेहरा टाइट होना, सी किसी के समक्ष झूठ बोलना, डी बुरे फंसना। राइट ऑप्शन है ए कड़ा व्यवहार करना। क्वेश्चन है, हाथ कंगन को आरसी क्या लोकोक्ति का सही अर्थ है? ए ऑप्शन है हाथ में कंगन, बी हाथ में आरसी होना, सी कंगन और आरसी का क्या मेल, डी सच्चाई को सबूत नहीं चाहिए। राइट ऑप्शन है डी सच्चाई को सबूत नहीं चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तितर बितर हो जाना मुहावरे का सही अर्थ बताएं। ए ऑप्शन है इधर उधर भागना, बी भीड़ से अलग रहना, सी भीतर भीतर भीड़ जुटाना, डी मारा मारा फिरना। राइट ऑप्शन है ए इधर उधर भाग जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐंठ कर रह जाना मुहावरे का सही अर्थ बताएं। ए ऑप्शन है बेइज्जत होना, बी उलझ पड़ना, सी किसी पर टूट पड़ना, डी अपमानित होने पर भी कुछ कर न सकना। राइट ऑप्शन है डी अपमानित होने पर भी कुछ न कर सकना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाक का बाल होना मुहावरे का अर्थ है। ए ऑप्शन है अधिक प्यारा होना, बी नाक पर बाल उगना, सी संवेदनशील होना, डी सभी सही है। राइट ऑप्शन है ए अधिक प्यारा होना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, छप्पर फाड़ कर देना मुहावरे का सही अर्थ बताएं। ए ऑप्शन है छप्पर में छेद होना, बी छप्पर से पैसा गिरना, सी छप्पर का उड़ जाना, डी अचानक बिना प्रयास के धन लाभ होना। राइट ऑप्शन है डी अचानक बिना प्रयास के धन लाभ होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चारों खाने चित होना मुहावरे का सही अर्थ बताएं। ए ऑप्शन है चलते चलते गिर जाना, बी पलटी खा जाना, सी बुरी तरह पराजित होना, डी उल्टा गिरना। राइट ऑप्शन है सी बुरी तरह पराजित होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घाट घाट का पानी पीना मुहावरे का सही अर्थ बताएं। ए ऑप्शन है गंगा के घाट पर पानी पीना, बी बहुत अनुभवी होना, सी नदी के घाट पर बैठना, डी धोखा देना। राइट ऑप्शन है बी बहुत अनुभवी होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जले पर नमक छिड़कना मुहावरे का सही अर्थ बताएं। ए ऑप्शन है जल जाना, बी जले पर मरहम लगाना, सी दुख में और दुख देना, डी हर क्षण कष्ट देना। राइट ऑप्शन है सी दुख में और दुख देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आम के आम गुठली के दाम लोकोक्ति का सही अर्थ है। ए ऑप्शन है दोहरा लाभ, बी आम खाकर गुठली फेंकना, सी आम और गुठली दोनों बेचना, डी आम की गुठली दोनों अलग अलग बेचना। राइट ऑप्शन है ए दोहरा लाभ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोबर गणेश होना मुहावरे का सही अर्थ निम्न में से कौन है? ए ऑप्शन है मूर्ख होना, बी गोबर में गणेश का होना, सी गोबर की पूजा करना, डी परेशान करना। राइट ऑप्शन है ए मूर्ख होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकेला दम मुहावरे का क्या अर्थ है? ए ऑप्शन है चाल चलना, बी याचना करना, सी धोखा देना, डी अकेला। राइट ऑप्शन है डी अकेला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाक कटाना मुहावरे का सही अर्थ है। ए ऑप्शन है घूस देना, बी समय देना, सी जान लेना, डी इज्जत जाना। राइट ऑप्शन है डी इज्जत जाना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाचे न जाने आंगन टेढ़ा कहावत का सही अर्थ क्या है? ए ऑप्शन है नाच न आना, बी अपना ऐब छोड़कर दूसरों का ऐब देखना, सी आंगन का कारीगर, डी नाचने में कुशल। राइट ऑप्शन है बी अपना ऐब छोड़कर दूसरों का ऐब देखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घर की मुर्गी दाल बराबर लोकोक्ति का सही अर्थ है। ए ऑप्शन है मुर्गी खाना, बी मुर्गी को दाना देना, सी अपने आदमी को कम आंकना, डी अपने घर में मुर्गी पालना। राइट ऑप्शन है सी अपने आदमी को कम आंकना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धोबी का कुत्ता न घर का न घाट का कहावत का सही अर्थ क्या है? ए ऑप्शन है गधा बनाना, बी धीरे धीरे चलना, सी कहीं ठौर ठिकाना न होना, डी बीमार होना। राइट ऑप्शन है सी कहीं ठौर ठिकाना न होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुआं खोदना मुहावरे का अर्थ है। ए ऑप्शन है बेफिक्र होना, बी खूब याद रखना, सी हानि पहुंचाने का यत्न करना, डी सह जाना। राइट ऑप्शन है सी हानि पहुंचाने का यत्न करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिन दुगना रात चौगुना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? ए ऑप्शन है दिन रात परिश्रम करना, बी हानि होना, सी दिन रात सोना, डी खूब उन्नति करना। राइट ऑप्शन है डी खूब उन्नति करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध का जला मट्ठा फूंक फूंक कर पीनो लोकोक्ति का सही अर्थ है। ए ऑप्शन है डर रहना, बी खूब सोच समझ कर काम करना, सी असावधान रहना, डी ज़्यादा परेशान होना। राइट ऑप्शन है बी खूब सोच समझ कर काम करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाक छाना मुहावरे का सही अर्थ है। ए ऑप्शन है बहाने बनाना, बी इज्जत करना, सी खुशी होना, डी दर दर भटकना। राइट ऑप्शन है डी दर दर भटकना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दाल भात में मूसल चंद कहावत का अर्थ है, क्या है? ए ऑप्शन है अतिथि का आना, बी बिना मतलब दखल देना, सी दाल भात पर चटनी, डी स्वादिष्ट भोजन। राइट ऑप्शन है बी बिना मतलब का दखल देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चोर के दाढ़ी में तिनका कहावत का सही अर्थ क्या है? ए ऑप्शन है अपराधी स्वतः आशंकित रहता है, बी चोर की दाढ़ी में तिनका रहता है, सी चोर के दाढ़ी होती है, डी दाढ़ी वाले चोर होते हैं। राइट ऑप्शन है ए अपराधी स्वतः आशंकित रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, के बीन बजाए भैंस लगे पघुराए कहावत का अर्थ क्या है? ए ऑप्शन है पागुर के लिए भैंस को घास देना, बी भैंस के आगे बीन बजाना, सी भैंस की खुशी के लिए बाजा बजाना, डी मूर्ख के सामने गुणों का वर्णन व्यर्थ है। राइट ऑप्शन है डी मूर्ख के सामने गुणों का वर्णन व्यर्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मक्खन लगाना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? ए ऑप्शन है मालिश करना, बी मक्खन लगाना, सी खुशामद करना, डी परहेज करना। राइट ऑप्शन है सी खुशामद करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बातों की जलेबी छानना मुहावरे का सही अर्थ बताएं। ए ऑप्शन है मज़े में होना, बी खुशहाल होना, सी कढ़ाई में जलेबी बनाना, डी दोस्तों के बीच मज़े लेकर बातें करना। राइट ऑप्शन है डी दोस्तों के बीच मज़े ले लेकर बातें करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नौ दो ग्यारह होना मुहावरे का सही अर्थ बताएं। ए ऑप्शन है नौ में दो जोड़ना, बी ग्यारह में दो जोड़ना, सी एक और एक ग्यारह होना, डी डर कर भाग जाना। राइट ऑप्शन है डी डर कर भाग जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमर कसना मुहावरे का अर्थ है। ए ऑप्शन है कमर को बांधना, बी तैयार होना, सी बहुत परिश्रम करना, डी खड़ा होना। राइट ऑप्शन है बी तैयार होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीर गति पाना मुहावरे का अर्थ क्या है? ए ऑप्शन है वीर बनना, बी वीरों के रास्ते पर चलना, सी युद्ध भूमि में मर जाना, डी वीरता से युद्ध करना। राइट ऑप्शन है सी युद्ध भूमि में मर जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे नाथ न पीछे पगहा लोकोक्ति का क्या अर्थ है? ए ऑप्शन है मूर्ख धनवान, बी पीछा न छोड़ना, सी काम न जानना, डी किसी तरह की जिम्मेवारी का न होना। राइट ऑप्शन है डी किसी तरह की जिम्मेवारी का न होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिर उठाना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? ए ऑप्शन है सिर को ऊपर उठाना, बी जगाना, सी विरोध में खड़ा होना, डी सिर उठाकर देखना। राइट ऑप्शन है सी विरोध में खड़ा होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टन बोल जाना मुहावरे का निम्नलिखित में कौन सा सही अर्थ है? ए ऑप्शन है घंटी बजाना, बी आवाज़ देना, सी मर जाना, डी भाग जाना। राइट ऑप्शन है सी मर जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपनी डफली अपना राग लोकोक्ति का सही अर्थ है। ए ऑप्शन है सबका अलग अलग विचार, बी हाथ के डफली, सी डफली लेकर गाना गाना, डी डफली बजाने वाला। राइट ऑप्शन है ए सबका अलग अलग विचार। इस तरीके से मैंने आपको हिंदी व्याकरण का ऑब्जेक्टिव कंप्लीट करा दी हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।